हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों यहाँ पर बात आज हो रही है कि अगर आपको स्टेट ट्रांसपोर्ट जो होता है, st जिसे कहते हैं हम, किसी भी स्टेट का खुद का स्टेट ट्रांसपोर्ट होता है और उनके यहाँ पर जो है वो ड्राइवर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो समय-समय पर इनकी वैकेंसीज निकलती है। तो उनकी एक पूरी प्रोसीजर क्या होती है, उसको अप्लाई करें तो कैसे मोड में अप्लाई करना होगा और फिर उसका जो है वो आगे चलकर टेस्ट कौन से होते हैं और जनरल एक रिमनरेशन क्या होता है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए-नए वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करेंगे कि Application process कैसे होता है। तो इसका पूरा एप्लीकेशन जो है वो आपको ऑनलाइन ही भरना पड़ेगा। ऑनलाइन इनकी जो वेबसाइट है इनके ऊपर आपको जाना पड़ेगा, वहाँ पर आपको करियर से रिक्रूटमेंट वाला सेक्शन मिल जाएगा, जहाँ पर आपको दिख जाएगा कि ड्राइवर की कोई वैकेंसीज़ हैं क्या या बाकी किसी पोस्ट की वैकेंसीज़ है क्या। उसके बाद अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपकी वो भरनी पड़ेगी। आपके एजुकेशनल प्रूफ के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो भी वहाँ पर अपलोड करने के लिए कहे जा सकते हैं। इसके बाद आपको ऑनलाइन फ़ीस का भुगतान करना होगा। अब ये जो फ़ीस है वो हर एक स्टेट के अनुसार अलग होती है। कुछ स्टेट्स थोड़ी सी ज़्यादा फ़ीस लेते हैं, कुछ स्टेट्स थोड़े से कम फ़ीस लेते हैं। लेकिन औसतन अगर यहाँ पर बात की जाए तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है उनको 600 और जो रिजर्व कैटेगरी है उनको 300 350 रुपये तक की फ़ीस जो है वो लग जाती है। हालांकि जैसा कि मैंने पहले कहा कि ये हर स्टेट के अनुसार बदल सकता है। अब इनकी पे स्केल भी मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन ये भी थोड़ा बहुत उसमें चेंज आ सकता है, थोड़ा कम ज़्यादा इससे हो सकता है। अब पे स्केल जो है वो इनकी 12,000 से लेकर के 26,000 के बीच में रहती है। इसके अंदर कुछ अलाउंसेस भी ऐड हो जाते हैं। लेकिन अगेन वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कितने एक्सपीरियंस है और आप कौन से स्टेट गवर्नमेंट के लिए बस चला रहे हैं उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है कि आपकी salary कम होगी या ज़्यादा होगी। एज क्राइटेरिया की बात करूँ तो यहाँ पर 24 साल से लेकर के 38 साल तक के लोग जो है वो लिए जाते हैं। हालांकि अगर कोई रिजर्व कैटेगरी का है तो उसको उसमें थोड़ा बहुत जो है वो कंसेशन मिल सकता है। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि कैंडिडेट कोई भी है तो 10वीं पास होना चाहिए, और दूसरी बात यह है कि उसके पास हैवी व्हीकल जो होता है उसका लाइसेंस अलग से बनता है, वो लाइसेंस इसके पास होना चाहिए। H V M to be precise, H V M licence उसके पास होना चाहिए। और साथ ही साथ अगर दो से तीन साल का एक्सपीरियंस है तो ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा। और साथ ही साथ जो भी वहाँ की नेटिव लैंग्वेज है उसके अंदर पढ़ना और लिखना भी आना चाहिए। कुछ यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी रखे जाते हैं कि कम से कम हाइट कितनी होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी होनी चाहिए। तो कम से कम हाइट 160 सेंटीमीटर्स से लेकर के 180 सेंटीमीटर्स तक की होनी चाहिए, यानी कि 160 से लेकर के 180 सेंटीमीटर्स के बीच में अगर आपकी हाइट है तो फिर आप वहाँ पर जो है वो सिलेक्ट हो सकते हैं। हालांकि 180 सेंटीमीटर से ऊपर की हाइट है तो फिर आदमी फिर छः फुट से भी ज़्यादा हो सकता है, तो फिर वहाँ पर उस सीट में बैठने के लिए वो उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होगा, तो वो आदमी वहाँ पर फिट नहीं हो पाएगा। इसकी वजह से यह हाइट क्राइटेरिया भी रखा हुआ है। इसके अलावा आदमी की आई साइट बिल्कुल सही सही होनी चाहिए और जो लोग थोड़े बहुत फिजिकली डिसेबल्ड हैं या जिनको नाइट ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम है, ऐसे लोग वहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों कि सिलेक्शन की पूरी प्रोसीजर कैसी है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर सबसे पहले एक रिटर्न टेस्ट होती है और ये रिटर्न टेस्ट जो है वो टोटल हंड्रेड मार्क्स की होती है और इसे सॉल्व करने के लिए आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाता है। और जनरली इसके अंदर जो है वो आपका जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान देखा जाता है और इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड छोटे मोटे सवाल आ सकते हैं कि थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी आपको आनी चाहिए। इसके अलावा बाकी थोड़े बहुत गणितीय क्रियाओं को भी पूछा जा सकता है, थोड़े बहुत मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। बहुत हाई लेवल की तो नहीं होती है, लेकिन जनरल एक आपका नॉलेज चेक करने के लिए इस एग्ज़ाम को कंडक्ट किया जाता है। इसके बाद आता है आपका ड्राइविंग टेस्ट या स्किल टेस्ट। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट वाला है। यहाँ पर एक्चुअली आपको बस चला करके दिखानी पड़ती है और वो जो भी कहेंगे कि मोड़ के दिखाओ, रिवर्स करके दिखाओ या गियर लगा के दिखाओ या पूरी सेफ्टी रेगुलेशन वगैरह भी वो पूछ सकते हैं। तो ये सारी मामलों में आपको जो है वो वहाँ पर जवाब देना <coughs> वहाँ पर आना चाहिए और साथ ही साथ उस बस को चला करके भी आपको दिखाना होगा। इसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। इसके अंदर आपके सारे जो भी कोई डॉक्यूमेंट्स हैं वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है वो देखे जाते हैं, उससे फ़ोटोकॉपी जो आपने सबमिट की है वो भी मैच की जाती है कि सब कुछ सही है या नहीं। और आखिर में जो है वो मेडिकल एग्जामिनेशन भी होता है, ये चेक करने के लिए कि कहीं आपको कोई ऐसी डिसेबिलिटी तो नहीं है जो कि आपने फॉर्म भरते वक्त वहाँ पर मेंशन नहीं की है, आपने छिपाई है, तो ऐसी मेडिकल कोई कंडीशन नहीं है ना, ये चेक करने के लिए आपका वहाँ पर पूरा मेडिकल एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट किया जाता है। और अगर इन सभी में से आप पार हो गए तो फिर आपको एक छोटा सा ट्रेनिंग भी दिया जाता है कि कैसे चलानी है बस और क्या हमारे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स वगैरह होंगे, इस सभी के बारे में वहाँ पर एक ट्रेनिंग दिया जाता है और उसके बाद आपको जो है वो काम पर रखा जा सकता है। तो दोस्तों ये एक पूरी प्रोसीजर होती है अगर आपको स्टेट ट्रांसपोर्ट में एज अ bus driver के तौर पर naukri पानी है।
तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा।